हाई फ्रेंद्स गडिवनें तो वापस आज हम नए वीडियो के साथ आया है आज हम करने वाले हैं लोवर एब्डमन सेम कोई भी इसमें अलग नहीं है सब कुछ सेम है अब्डमन एक्साइज और रिपिटिशन भी सेम है जो हमने लास्ट वीडियो में किया था सेट्स आज भ लोवर एब्डमन आजकल आपको पता है बैली फैट जो है लोवर एब्डमन में आता है बैली फैट नीचे आता है और नीचे जो भी एक्साइज होता है लोवर एब्डमन के लिए वो सब बहुत मुश्किल होता है करने के लिए हर किसी के लिए अपर अपर अप्डमन हम ल तोड़ा साना effort डालना पड़ता है इसके लिए lower abdomen बहुत मुश्किल होता है और इसी वज़े से belly fat जो है lower abdomen में ज्यादा आता है सो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे हां पर इस six exercise के बारे में बताएंगे जो कि सबसे पहले exercise होगा reverse crunches second होगा scissors then leg raises उसके बाद 90 degree leg raises bicycle crunches और crunch kicks यह six exercise मैं आपको अभी दिखाऊंगा और आपको उसी तरह follow-up करना है आप प्लीज पोजिशन जो भी रहेगा मैं आपको explain करूँगा better अच्छा रहेगा कि आप उस position को maintain करें उस posture को maintain करेंगे तो आपका exercise और भी अच्छा होगा so we'll start with the class मुच्छ तूम सोजाए fine so सबसे बढ़ा exercise था reverse crunch reverse crunch में आपको अपने position को maintain करना ही सबसे बड़ा बात होता है इस position को maintain करना ही सबसे एहम हिस्सा है reverse crunch के लिए से यहां पे ओगा 90 लिए से थोड़ा आपको नीचे पैर लेके जाना ही हाथ नीचे रुखो यहां पे रुखो यहां पे रुखो या फिर जहां आपको लगता महा रुखो बड़ प्लीज कमर के नीचे मत रखे हां अगर आपको किसी को एक बैक प्रॉब्लम है तो आप नीचे हाथ रख सकते हैं ओके अरवाइस position maintain करना है और आपको जो है lift करके वापस उसी position में maintain करना है lift maintain अब यहां पर क्या होगा जब आप lower crunch करेंगे आपको सबसे पहले without within without within अब यह पहले exercise आप 15, 20, 25 के set में भी आप कर सकते हो second exercise is scissor okay so scissor में आपको क्या करना है सबसे पहले आपको लेटना है ठीक है लेटने के बार आपको हाँ यहां पे रख सकते हो यहां पे अगर किसी को back problem है then you can take support otherwise no दूसरा आपको जो है ना पैर को कम से कम 5-6 inch उपर उठाना है और फिर वहां से आपको cross करना है crossing जो है इस तरह होंगा cross like this यहां पे आप अपनी चिन को अपनी चेस्ट के साथ रख सबतो try to keep like this चेस्ट के साथ चिन को रखो और continue breathe breathe in, breathe out, breathe in, breathe out कभी भी आपको break नहीं लना है breathe के उपर breathe continue रहेगा और chin यहीं पे रहेगा और जो आप breathe लेंगे उसी में आपका apps में इंप्रूमेंट होगा और वहीं पे आपको वो जो टेंशन है वो जो प्रेशर वो आपको फील होगा scissors में तो वो पेर को नीचे रख सकते हैं अगरे किसी को नहीं है, age नहीं है, young है मेरे जैसे तो आप continue कर सकते हैं without keeping your leg down so, उपर नीचे continuous okay, so यह हो गया simple leg raise अब वही same leg raise आप 90 degree में करने जाओगे तो क्या होगा? same, आपने अभी क्या किया था? 12 ही इंच उपर उठाएंग, right? so, वही चीज़ आपको 90 degree उठाना पड़ेगा अब 90 degree में जब आप उठाओगे, आप दो तरह का support ले सकते हैं like एक आप कमर के नीचे support ले सकते हैं अगर आपको back problem है, otherwise you don't have to, okay? मुचल, वह साइट वोल असे साइब thank you okay, so, यहाँ पर 90 degree पैस स्रीधा support चाहिए तो support ले लो, otherwise नहीं फिर यहाँ से up down up down यहाँ पर भी सेव, अगर किसी को back problem ज्यादा है तो आप नीचे पैस रख सकते हो, अगर नहीं है तो आप पूरा 90 degree रिफ्ट करके पापस, बीना रखके उठा सकते हो fine तो यह हो गया 90 degree रिफ्ट next होगा bicycle करके इसमें क्या होता है, आपको same position maintain करके यहाँ से इसको kick करना है but kick के साथ साथ आपको याद रखने bicycle की पैडल जैसे आपको घुमाना है आगे पीछे और यहाँ पे आपको से chin को chest के साथ लगा के रखना है और breathe जो है continue करना है ओके याद रखना पैर जो है आपका सीधा नीचे जमीन पे रखना है और यहाँ पे आपका breathe in, breathe out continue होगा समझ मैं रख breathe in, breathe out जो है आपको continue करना है the last exercise is crunch kicks crunch kicks basically double legs से होता है सो यहाँ पे crunch kick के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको दोनु पैर को एक साथ जोड़के उसको आगे पिछे लेके जाना है सो यहाँ पे से position यही रहेगा फिर आपको यहाँ से केक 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 अगर किसी से नहीं होता है तो आप इसको नीचे भी लाकी जाके किक कर सकते हो उपर ने क्या है केक से यह हो गया crunch kicks सो आज के six exercises जो basically lower abdomen के लिए है इसमें आपको अच्छा result मिलेगा अगर आप proper करते हो तो और इसको maintain कीजिए ऐसे नहीं है आज किया उसके बाद अगले हफते नहीं कर रहे हो नए हर हफता इस consistency को रखो तो आपको result जरूर मिलेगो एन हाँ next video में हम आद करेंगे oblix के लिए side belly fat जो भी आपके है उसके लिए हम वीडियो बना के लिए so thank you so much झाल झाल